OnePlus 8T इसको कैसे Unbrick करना है और कुछ ज़रूरी सवालों के जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले आपको डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करना है। इसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, स्क्रॉल डाउन करके आपको अबाउट फ़ोन दिखेगा, उसमें जाना है। अबाउट फ़ोन के अंदर आपको बिल्ड नंबर दिखेगा, यहाँ पे आपको पाँच सात बार टैप करना है। इसके बाद आपके फ़ोन का जो भी पिन होगा, पासवर्ड होगा, पैटर्न होगा, वो मांगा जाएगा, वो आपको एंटर कर देना है और आपको एक नोटिफिकेशन आएगा you are a developer. इसका मतलब ये है कि आपने डेवलपर ऑप्शन को सक्सेसफुली इनेबल कर दिया है। अब आपको सेटिंग्स में जाना है, स्क्रॉल डाउन करके सिस्टम में आ जाइए। सिस्टम के नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन दिखेगा, उसमें आपको जाना है। उसके अंदर यूएसबी डिबगिंग होता है, बाय डिफ़ॉल्ट ये स्विच ऑफ रहता है, इसको आपको स्विच ऑन करना है। जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे आपको एक प्रॉम्प्ट आएगा, उसमें आपको ओके को प्रेस कर देना है। फिर आपको stock OxygenOS firmware download करना है अपने लोकेशन के हिसाब से। देखिए, जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं उस समय अगर कोई लेटेस्ट वर्जन हो तो वही आप प्रेफर करिएगा। जब ये फर्मवेयर डाउनलोड हो जाएगा तो इसको आप एक्सट्रैक्ट करिएगा। एक्सट्रैक्ट जब आप करेंगे तो उसके अंदर आपको एक फ़ाइल मिलेगी MSMDownload Tool, इसे आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने एक लॉगिन बॉक्स आ जाएगा, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। इस लॉगिन बॉक्स में यूज़र टाइप आपको अदर सेलेक्ट करना है, यूज़र नेम और पासवर्ड ये आपका ब्लैंक रहेगा और फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का विंडो इंटरफेस खुल जाएगा। अब आपको अपने फ़ोन को EDL mode में एंटर कराना है। देखिए, अगर इतना करने के बाद आपके फ़ोन की स्क्रीन ब्लैंक है तो इसका मतलब ये EDL mode में आ चुका है, लेकिन अगर ये ब्लैंक नहीं है तो इसको आपको मैनुअली EDL mode में एंटर कराना होगा। इसके दो मेथड होते हैं, आइए डिस्कस करते हैं। पहला मेथड होता है TWRP का। आपको अपने OnePlus 8T को TWRP recovery mode में ले जाना है और वहाँ पर आपको रिबूट दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। रिबूट के अंदर आपको EDL button दिखेगा, उसको आप प्रेस कर दीजिएगा, आपका फ़ोन EDL में चला जाएगा। दूसरा मेथड होता है आपको ADB fastboot अपने विंडोज़ पे इंस्टॉल कर लेना है। उसके अंदर आपको प्लेटफॉर्म टूल्स फोल्डर दिखेगा, उस पर क्लिक करके अंदर जाइए। एड्रेस बार में आपको CMD दिखेगा, सॉरी एड्रेस बार दिखेगा, वहाँ पे आपको CMD लिख के एंटर करना है तो आपके सामने कमांड प्रॉम्प्ट विंडो खुल जाएगी और यहाँ पर आपको येलो कलर का जो कमांड दिख रहा है ADB space reboot space EDL, ये आपको प्रेस करना है, एंटर करना है, तो आपका फ़ोन EDL mode में एंटर हो जाएगा। अब हमें अपने फ़ोन को फास्ट बूट मोड में एंटर कराना है। इसके हमारे पास तीन मेथड होते हैं, जो सा मेथड आपके सिस्टम पे चले वो आप करिएगा। सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है, सेटिंग्स के अंदर आपको सिस्टम दिखेगा, उसमें जाना है। सिस्टम के अंदर डेवलपर ऑप्शन में जाना है और डेवलपर ऑप्शन के अंदर आपको एडवांस रिबूट दिखेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये स्विच ऑफ होता है, इसको आपको स्विच ऑन करना है उसके बाद पावर बटन दबाइएगा तो पावर मेनू आ जाएंगे, वहाँ पे आपको bootloader दिखेगा। bootloader को आपको प्रेस कर देना है और आपका फ़ोन जो है फास्ट बूट मोड में एंटर हो जाएगा। अगर ये मेथड नहीं चल रहा है तो आप फिजिकल बटन्स भी यूज़ कर सकते हैं। आपको OnePlus 8T को कम्प्लीटली स्विच ऑफ कर देना है, फिर आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन ये दबा के रखना है तो आपका फ़ोन फास्ट बूट मोड में एंटर हो जाएगा। तीसरा मेथड होता है ADB का। सिंपली ADB install करिए और प्लेटफॉर्म टूल्स फोल्डर के अंदर आपको खाली जगह पे राइट क्लिक करना है। ध्यान रहे इसके पहले शिफ्ट बटन दबा होना चाहिए। उसके बाद आपको पावर शेल विंडो सेलेक्ट कर लेना है और पावर शेल विंडो में आपको कमांड डालना है ADB space devices. उसके बाद आपके फ़ोन पे एक प्रॉम्प्ट मैसेज आएगा, उसमें आपको अलाउ को सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको पावर शेल विंडो में कमांड डालना है ADB space reboot space bootloader. जब ये प्रोसेसिंग ख़त्म हो जाए तो आपको दूसरा कमांड डालना है fast boot space OEM space EDL। ठीक है। लास्ट मेथड जो होता है फास्ट बूट में एंटर कराने का वो है मैनुअल। आपको फ़ोन को स्विच ऑफ कर देना है, पीसी से आपका फ़ोन कनेक्ट होना चाहिए यूएसबी केबल के द्वारा। Volume up, volume button down button दबा के रखिए, आपका फ़ोन जो है एंटर हो जाएगा। लेकिन इसमें एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपका फ़ोन अगर क्वालकॉम क्रैश डंप मोड में आ गया है तो पहले आपको वॉल्यूम अप और पावर कीज़ दबा के 5-10 सेकंड के लिए क्रैश डंप मोड को एग्जिट करना होगा, फिर फ़ोन को स्विच ऑफ कर दीजिए और फिर से वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन करके इसको EDL mode में आपको ले आना है। अब जब आपका फ़ोन EDL mode में आ चुका है फास्ट बूट के द्वारा, तब आपको अपने फ़ोन को पीसी से यूएसबी के द्वारा कनेक्ट करना है। अगर कनेक्ट नहीं है तो कनेक्ट कर लीजिए। जैसे ही आप इसको फिर से कनेक्ट करेंगे, MSMDownload Tool जो है वो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन को रिकॉग्नाइज़ कर लेगा और डिवाइस स्टेटस जो है वो कनेक्टेड आ जाएगा। अब आपको क्वालकॉम यूएसबी ड्राइवर्स को इंस्टॉल करना पड़ सकता है, क्योंकि इसी के द्वारा हम अपने फ़ोन को रिकॉग्नाइज़ कराएंगे पीसी से और OxygenOS firmware जो है वो फ्लैश होगा। आपका फ़ोन जो है Qualcomm H S U S B Q D loader nine double zero eight ये शो होना का चाहिए। अब ये कैसे शो हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके लिए आपको पीसी के कंट्रोल पैनल में जाना है और वहाँ आपको डिवाइस मैनेजर दिखेगा। अदर डिवाइस में यहाँ पर आपको क्यू यू एस बी बल्क दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारे फ़ोन में के जो ड्राइवर्स हैं वो प्रॉपरली इंस्टॉल्ड नहीं है। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने होंगे। सबसे पहले आपको क्वालकॉम ड्राइवर जिप फाइल को डाउनलोड कर लेना है पीसी पे, उसको आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। फिर आपको पावर शेल विंडो खोलनी है। अब ये कैसे खुलती है मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, वीडियो लंबा नहीं करूँगा दोबारा बता के। पावर शेल विंडो में आपको कमांड डालना है A D B space reboot space E D L. उसके बाद आपको कंट्रोल पैनल में जाना है, डिवाइस मैनेजर पे जाना है, Q H U S B bulk पे राइट क्लिक करिए और उसमें आपको अपडेट ड्राइवर सॉफ्टवेयर ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपके सामने एक विंडो इंटरफेस खुलेगा, वहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है browse my computer for driver software. इसके बाद जहाँ आपने डाउनलोड करा हो क्वालकॉम ड्राइवर्स को, वो फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिएगा और नेक्स्ट कर दीजिएगा। उसके बाद एक प्रॉम्प्ट मैसेज आ जाएगा, इसमें आपको सिलेक्ट करना है install this driver software anywhere. जब ये प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आप जाके चेक करिएगा डिवाइस मैनेजर में, अब आपको Qualcomm H S U S B Q D loader nine double zero eight show होगा डिवाइस मैनेजर में। इसका मतलब हम flashing के लिए तैयार हो चुके हैं। अब एक बात का आपको बहुत ध्यान रखना है flashing के दौरान कि आपको फ़ोन की एस एम टी सेटिंग्स को कुछ भी चेंज नहीं करना है, ना ही मॉडिफाई करना है, क्योंकि अगर आपने एस एम टी को चेंज कर दिया तो ये फ़ोन के I M E I number और वाइड वाइन सर्टिफिकेट को ही इरेज कर देगा। तो जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे आपको एम एस एम डाउनलोड पे स्टार्ट का बटन पे टैप कर देना है। आपका जो प्रोसेस ऑफ डाउनलोड है वो ग्रीन लाइन में आपको फ्लैश होने लगेगा। जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो स्टेटस ऑफ कम्युनिकेशन जो है वहाँ पे आपको लिख के आ जाएगा डाउनलोड कंप्लीट। जब ये डाउनलोड कंप्लीट शो हो जाए तो आपको स्टॉप पे क्लिक कर देना है और अपने फ़ोन को डिस्कनेक्ट कर देना है पीसी से, और आपका फ़ोन जो है OnePlus 8T वो सक्सेसफुली अनब्रिक्ड हो जाएगा और बाय डिफ़ॉल्ट ये सिस्टम ओएस में बूट हो जाएगा बिना किसी दिक्कत के। अब दोस्तों इस दौरान प्रोसेसिंग के आपको कुछ सवाल या कुछ दिक्कतें आ सकती हैं, उसके जवाब मैं आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा देता हूँ। एम एस एम टूल क्या एक ट्रस्टेड या सही सॉफ्टवेयर है? जी हाँ, ये बिल्कुल ट्रस्टेड सॉफ्टवेयर है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर flashing प्रोसेस के दौरान आपको परम प्री प्रोसेसिंग वायरस आ जाए, सॉरी वायरस नहीं, कहीं स्ट्रक हो जाए, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि दिक्कत आपके यूएसबी ड्राइवर में है। आपको अपने कंप्यूटर पे जाके ड्राइवर्स को अनइंस्टॉल करना है फ़ोन के और फिर से इसको इंस्टॉल करके सिस्टम को रिबूट करना है। flashing के दौरान अगर आपको सहारा कम्युनिकेशन फेल्ड आ जाए या फायर हॉस एरर आ जाए तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे दिक्कत जो है वो यूएसबी कनेक्शन में है। तो इसके लिए आपको पावर की दबानी है 10 से 15 सेकंड, आपके फ़ोन का EDL mode switch off हो जाएगा, थोड़ी देर रुकिएगा, फिर से इसको EDL mode में एंटर करा के रीट्राई कर दीजिएगा। अगर इसके बाद भी दिक्कत आती है तो आप यूएसबी 2 की जगह 3 या 3.1 पोर्ट यूज़ कर लीजिएगा। अगर अभी भी दिक्कत बने रहे तो आप किसी दूसरे सिस्टम पे या कंप्यूटर पर ट्राई कर लीजिए। अगर आपको एक एरर आ जाता है प्रोसेसिंग के दौरान S M T configuration not found, तो दोस्तों इसका जो सॉल्यूशन है वो एक्स डी ए की वेबसाइट पे दिया गया है। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के गूगल ड्राइव फोल्डर नोटपैड के अंदर आपको मिल जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।